Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। आप में से कई लोगों ने जॉर्ज वॉशिंगटन के बारे में सुना होगा, जो अमेरिका के राष्ट्रपति रह चुके हैं। और करीब 1790 ईस्वी के आसपास <clears throat> उन्होंने आठ साल राष्ट्रपति का पद निभाया। लेकिन उससे सात साल पहले अमेरिका में इंडिपेंडेंस की वॉर हुई थी, जैसे हमारे देश में हुई थी और ब्रिटिशर्स को छोड़ना पड़ा था, वैसे ही अमेरिका में हुई थी करीब 1783 में। तो उस वॉर में, जिसको अमेरिकन रेवोल्यूशनरी वॉर कहते हैं, उसमें यही जॉर्ज वॉशिंगटन पहले एक मिलिट्री के जनरल थे, है ना, हिंदी में सेनापति, आर्मी के पूरे वो जनरल थे और वो वॉर जीती गई और ब्रिटिशर्स को वहाँ से भगाया गया। और फिर ये जनरल वॉशिंगटन या जनरल जॉर्ज वॉशिंगटन अमेरिका के राष्ट्रपति बने। तो उस समय की बात है। तो एक घटना लिखी है कि एक परमेश्वर का दास था जिसका नाम पीटर मिलर था, और वो एक छोटे नगर में रहते थे जिस नगर का नाम था एफ्रात। और बड़ी अच्छी कम्युनिटी थी और काफ़ी लोगों के बीच में उस छोटे से टाउन में प्रेम था, भाईबंदी थी, परमेश्वर का भय था। लेकिन एक व्यक्ति था जो इस परमेश्वर के दास के विरुद्ध बहुत उत्तेजित रहता था, बहुत बुरा बोलता था, बहुत विरोध करता था। और उस व्यक्ति का नाम एम विटमन था, विटमन उसका नाम था। और ये विरोध करता रहता था और ये जो परमेश्वर का दास पीटर मिलर था ये सहता रहता था, है ना, क्योंकि वो सोचता था कि अगर प्रभु के लिए मुझे दुख उठाना पड़े तो मैं दुख उठाऊँगा, क्योंकि पीटर मिलर ने इस दुष्ट व्यक्ति विटमैन के विरुद्ध कुछ नहीं किया था, बस ये विटमैन उसका विरोध करता था।
लेकिन थोड़ा समय बीतने के बाद ये पता चला कि विटमैन ने राजद्रोह किया था। वो एक देशद्रोही निकला और इसलिए वो पकड़ा गया और अब उसको फांसी की सजा घोषित की गई और इसको फांसी चढ़ने वाली थी। तो इस बात को आप समझो कि उन दिनों ना ट्रांसपोर्टेशन था, जैसे आज है कि आप बस पकड़ के, ट्रेन पकड़ के, किसी से लिफ्ट मांग के चले जाओगे, ऐसा कुछ नहीं था। गाड़ियाँ अगर होती भी होगी तो वो सिर्फ़ बहुत अमीरों के पास होती थी। ये तो सिर्फ़ फोर्ड मोटर कंपनी जब दुनिया में आई, उसने गाड़ियाँ पूरी दुनिया में सस्ती करी। तो और इसलिए संदेश भी एक जगह से दूसरी जगह लेट पहुँचता था, है ना? तब कोई ईमेल या टेलीविज़न की न्यूज़ ऐसी कोई चीज़ें इतनी अवेलेबल थी नहीं, है ना? मतलब सब कुछ जो था ज़्यादातर रेडियो पे होता था। तो जब ये न्यूज़ इस इफरात नगर में पहुँचा तो पीटर मिलर ने जब ये बात सुनी कि विटमैन को फांसी चढ़ने वाली है तो वो चल के गया, कोई और साधन था नहीं। तो वो सत्तर मील यानी करीब सौ किलोमीटर चलकर वॉशिंगटन के पास गया, जनरल वॉशिंगटन के पास। ये मुझे नहीं मालूम है तब तक वो राष्ट्रपति बन गए थे या नहीं बन गए थे, लेकिन ये एक दूसरे को जानते थे, इनकी अच्छी फ्रेंडशिप थी। तो 100 किलोमीटर ये पीटर मिलर चल के गए जनरल वॉशिंगटन के पास और उनको कहा कि इस विटमैन को बख्श दिया जाए, इसको फांसी ना दी जाए। तो वॉशिंगटन ने एकदम उसकी इस अपील को, इस निवेदन को नकार दिया कि मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे दोस्त के लिए ये काम नहीं कर पाऊँगा। तो पीटर मिलर एकदम चौंक के बोला कि दोस्त, ये मेरा दोस्त नहीं, मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है। हमेशा ये मेरा काफ़ी समय से विरोध करता रहा है। कह सकते हो ये मेरा सबसे बड़ा शत्रु है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको माफ़ी दी जाए। तो जनरल वॉशिंगटन को बड़ा अचंभा लगा और उसने कहा, क्या तू सौ किलोमीटर चल के आया है अपने दुश्मन की जान बचाने के लिए। अब तो मुझे इस बात को एक दूसरी रोशनी से देखनी पड़ेगी। और फिर जनरल वॉशिंगटन ने लिखकर उसको पार्डन दिया, उसको माफीनामा दिया और फिर पीटर मिलर उस माफीनामे को लेकर और पंद्रह मील दौड़ दौड़ के गया, जहाँ पर फांसी होनी थी उसी दिन। पंद्रह मील यानी करीब आप समझ लो कि 21-22 किलोमीटर। और वो पहुँचा करीब उसी समय जब विटमैन को उस फांसी के तख्त पे ले लिया जा रहा था। और उसने, विटमैन ने भी देखा उसको और कहा, देखो अब ये मेरी आ, सजा देखने आ गया, अपने बदले को आ, पूरा करने के लिए ये आ गया कि अपनी अपनी आँखों से देखेगा कि मैं टांगा जाऊँगा। लेकिन पीटर मिलर भीड़ से अपना रास्ता बनाता हुआ वहाँ पर पहुँचा और वो माफीनामा प्रेजेंट किया, प्रस्तुत किया। और फांसी लगने से आ, कुछ ही क्षण पहले विटमैन, जो पीटर मिलर का दुश्मन था, वो आजाद किया गया और दोनों वापस इफरात लौटे, अब दुश्मन की तरह नहीं परंतु जीवन भर के दोस्तों की तरह, है ना। और पीटर मिलर ने ऐसा क्यों किया? वो परमेश्वर का भय मानता था। उसने स्वयं परमेश्वर के प्रेम को अपने जीवन में अनुभव किया था और इसलिए वो प्रेम किसी और को प्रकट करने के सक्षम था। Bible कहती है, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसके पुत्र की मृत्यु के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ। हम परमेश्वर के बैरी थे, उसके विरुद्ध काम करते थे, पाप करते थे। आप कहोगे मुझे तो नहीं मालूम था, वो बात अलग है, है ना। मानो कि अगर कोई व्यक्ति किसी का नुकसान करे अनजाने में भी, तो नुकसान तो फिर भी होता ही है ना। वो कहे मुझे मालूम नहीं था, लेकिन नुकसान तो हुआ ही। तो वैसे हम भी हमारे पापों के कारण परमेश्वर के बैरी हैं, है ना। और वो कहता है कि जब हम इस दशा में थे तब Prabhu Yishu मसीह की मृत्यु ने हमारा मेल परमेश्वर से कराया, उनका कराया जिन्होंने उस बलिदान पर विश्वास किया।
जिस Prabhu Yishu ने सजा अपने ऊपर सह ली, उसने हमारा मेल परमेश्वर पिता से कराया। शत्रुओं के लिए उसने अपनी जान क्रूस पर दे दी। जब वो क्रूस पर था, लूका की पुस्तक में हम पढ़ते हैं कि Prabhu Yishu मसीह ने अपने मुँह से पुकार कर कहा, "ए पिता, इन्हें माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं। जो उसको दुख दे रहे थे, जिन्होंने उसको क्रूस पे चढ़ाया, उनके लिए वो क्षमा माँगता है कि इन्हें क्षमा किया जाए। लूका छह में लिखा है, परंतु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ कि अपने शत्रुओं से प्रेम रखो, जो तुमसे बैर करे उनका भला करो। अपने शत्रु से प्रेम रखो। जो ओरिजिनल भाषा है यूनानी में, प्रेम के लिए कई शब्द उपयोग होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्रेम का शब्द उपयोग किया गया है वो अगापे है। और अगापे का अर्थ है, ये ऐसा प्रेम है जो पवित्र, अपनी इच्छा से, बलिदान पूर्वक और जिससे प्रेम किया जाता है उसकी सबसे उत्तम भलाई सोचता है। ऐसा प्रेम है। ये कोई शारीरिक प्रेम नहीं है, कोई रोमांटिक प्रेम नहीं है। ये उस शत्रु का भी भला सोचने वाला प्रेम है। इसलिए पीटर मिलर सौ किलोमीटर और फिर और बाईस तेईस किलोमीटर चल के दौड़ के गया ताकि उसका दुश्मन नाश न हो जाए। पीटर मिलर जानता था ये अपनी स्थिति में मरेगा, पाप में मरेगा तो नरक का दंड भोगेगा जो अनंत काल का है, जहाँ पर रोना और दांतों का पीसना है, जहाँ पर आग है परंतु उजाला नहीं है, अंधेरा ही अंधेरा है और वहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। और परमेश्वर प्रेम है, Bible कहती है, और वहाँ पर भी वही शब्द है, अगापोस या अगापे, जिसने हमारी भलाई के बारे में सोचा। जब हम पापी ही थे, जब हम उसके दुश्मन ही थे, जब हम अपने पापों और अपराधों में मरे हुए थे, तब परमेश्वर ने हमारी उत्तम भलाई सोची। बिना हमारे रिस्पॉन्स के, बिना हमारे रिएक्शन के, उसको जो भला करना था उसने वो भला किया। मनुष्य को रूप धारण करके कुमारी के जरिए पैदा होके इस जगत में आया और हमारे पापों की सजा अपने ऊपर ले ली। हमें पूछ कर नहीं ली, ले ली।
और तीसरे दिन जी उठा। अब उसका कहना है, तू पछताप कर और विश्वास कर कि मैंने तेरे बोझ को अपने ऊपर उठा लिया। क्या इस प्रेम को आपने जाना है, इस अगापे प्रेम को? क्रूस की तरफ देखें, विश्वास से देखें और वहां पर उस उद्धारकर्ता को जो तीन किलो पर लटकाया गया है, उस पर विचार करें, उस पर ध्यान करें, उसके प्रेम को देखें, है ना? उसके सिर पर वो कांटों के ताज को देखें। वो छोटे कांटे नहीं थे जो गुलाब से लग जाते हैं, वो मोटे मोटे कांटे थे जो उसके सिर में भोग दिए गए थे। मेरे और आपका श्राप था जो उसने उठाया। गीत गीतकार लिखता है, Ye kaisa Dukh, Ye kaisa Pyaar, Ye kaisa Dukh, Ye kaisa Pyaar। आज उस पर विश्वास कीजिए, Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए, अपने पापों से पश्चाताप कीजिए। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।